आज की सबजी है आलू माटा टमाटा की सब्सक्राइब बहुत ही सिम्पल भी आसान सी रेसिपी भूत कम मसालों के साथ कई यह सब्सक्राइब परफेक्ट है उस टाइम के लिए यहां पे मैंने लिया हुआ है आ एक चमच तेल तेल सर्सों का तेल को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे ताकि धुआ निकर लें लगे और आब इसमें डाल देंगे एक चमल सीरा जीरे को थोड़ा सा तलने देंगे और इसमें डालेंगे कटे हुए हरे मिर्च तो यह मिर्च मैंने 4-5 लिये हैं आप एक या दो भी डाल सकते हैं और मिर्चों को थोड़ा सा तल जान देंगे इसके बाद डालेंगे हम एक कट्वरी मंतर और इसको फ्राइ करेंगे मंतर के साथ थोड़ी देर धीमियाच पर और अब इसमें डाल देंगे हम दो कटे हुए टमाटर मीडियम साइज के टमाटर के साथ भी ऐसे थोड़ी देर भून लेंगे और अब इसमें डाल देंगे हम हल्दी एक चमच और यह है अद्रक तो मैंने इसको कूट लिया था एक चोटा सा टुकड़ा है आप कदू कच भी कर सकते हैं या फिर काटके भी डाल सकते हैं बस इसको हम भूनेंगे ताक यह कर दर सकता हैं अब अब दोड़ी laal मिर्च और नमक बहुत इसम्पल सबजी में इस बहुत अगए नमक डाल दिया और इसको भून लेंगे थोड़ा आपनी और रभूना दिया बहुत पानी यह इसको गलने देगे मतर नीकर को नधर को करीब 6-7 मिनिट लगेगा मटर गलने पर अगर बहुत टाइट है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा अधर्वाइस यह जल्दी गल जाते हैं और बस यहां पर हो गया मटर और अब इसको में खोल के देखती हूं अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा ज्यादा सा पानी पानी ज्यादा डालेंगे क्योंकि पानी से ही इसमें फ्लेवर आना है और अभी में बताती हूं क्या करना है तो पानी डाल दिया दो कटोरी और अब इसमें हम डालेंगे अबले हुए आलू जिनकों की मैश करके डालेंगे तो यह बहुत ही सिंपल बहुत ही आसान रेसिपी ह तो बस यह डाल दिया और इसमें हम डाल देंगे काट के धनिया मिक्स करतेंगे और ढाक करके हम इसको रख देंगे पकने के लिए धीमी आज पे तो यह करीब 10-12 मिनट तक पकेगी और इतना हमें इसको पकाना है कि पानी हमारा आधा रह जाए तो पानी के सब जब सारे चीजे पकती है तो इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर डेवलप होता है और धीमी आज पकाने की जल्दबाजी ना करें और धीमी धीमी आज में पकेगी तो इसमें बहुत बढ़ी है तेवलप होगा और बस यह हमारे 10-11 मिनट हो चुके हैं और यहां पर पानी आधा रह गया है अब मैं इसकी ऊपर थोड़ा सा धनिया डाल देती हूं और बस यह स्कॉफ करते ह यह हमारी सबजी तैयार है जटपट सो सिंपल बहुत ही कुएक और मज़ेदार कई बार हमको लगता है कि सिंपल चीजें अच्छी नहीं होती टेस्पे पर ऐसा बिलकुल भी नहीं है बहुत ही मज़ेदार बनी है एक बर ट्राइ जरूर करिए पूरी के साथ आप इसको सर् कर सकते हैं पूरी के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है थांक्स पर वाचेंग